जय बजरंगबली। मंगलवार और शनिवार का दिन विशेष रूप से बजरंगबली की पूजा के लिए उत्तम माना जाता है। मंगलवार के दिन भगवान बजरंगबली की पूजा करने से बजरंगबली प्रसन्न होते हैं। माना जाता है मंगलवार के दिन अगर आप हनुमान जी की सच्चे मन से पूजा आराधना करते हैं तो ऐसा करने से दुख संकट, दुख दरिद्रता, दुख रोग, विपदाएँ, संकट समाप्त होते हैं और बजरंगबली जी की कृपा प्राप्त होती है। वैसे तो बजरंगबली जी की पूजा करने के लिए बड़े बड़े अनुष्ठानों को करने का ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती, लेकिन हनुमान जी की पूजा में महिलाओं को कुछ विशेष बातों का ध्यान रखना चाहिए। महिलाओं को हनुमान जी की पूजा करते समय इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि महिलाओं को चोला जो चढ़ाया जाता है सिंदूर का, वो चोला अपने हाथ से कभी नहीं चढ़ाना चाहिए, क्योंकि हनुमान जी बाल ब्रह्मचारी हैं, इसलिए महिलाओं को चोला नहीं चढ़ाना चाहिए। हनुमान जी की पूजा में महिलाओं को हनुमान जी के चरण स्पर्श भी नहीं करने चाहिए, यानी उनकी मूर्ति के चरण स्पर्श नहीं करने चाहिए। वैसे आप भगवान को, बजरंगबली को प्रणाम कर सकते हैं, लेकिन उनको स्पर्श ना करें। माहवारी के समय महिलाओं को हनुमान जी की पूजा से जुड़े कार्य नहीं करने चाहिए। लेकिन ऐसा नहीं है कि महिलाओं को हनुमान जी की पूजा नहीं करनी चाहिए, ऐसा नहीं है, महिलाएँ भी हनुमान जी की पूजा अवश्य ही कर सकती हैं। आइए हम आपको बताते हैं आखिर महिलाएँ हनुमान जी की पूजा आराधना कैसे करें। महिलाएँ हनुमान जी की पूजा करने के लिए हनुमान जी के सामने दीपक प्रज्वलित कर उनकी पूजा आराधना करें, हनुमान जी को पुष्प चढ़ाएं और अन्य अपने हाथ से बनाए हुए प्रसाद का हनुमान जी को भोग भी लगा सकती हैं। महिलाएं हनुमान चालीसा का पाठ भी कर सकती हैं, सुंदरकांड का पाठ भी महिलाएं कर सकती हैं। महिलाएं हनुमान जी के मंदिर भी जा सकती हैं। ऐसा नहीं है कि महिलाएं हनुमान जी की पूजा से दूर रहें, ऐसा नहीं है। केवल आप हनुमान जी को स्पर्श नहीं कर सकते हैं, बाकी आप हनुमान जी की पूजा कर सकते हैं, उनके मंदिर भी जा सकते हैं। अब बहुत सी महिलाएं ये सोचती हैं कि क्या वो हनुमान जी से संबंधित पूजा पाठ या उपाय कर सकती हैं, तो हम आपको बता दें, आप हनुमान जी से जुड़े पूजा पाठ उपाय कर सकते हैं। बस आपको महीने के सात दिन हनुमान जी की पूजा नहीं करनी है, बाकी अन्य दिनों में आप हनुमान जी की पूजा आराधना, हनुमान जी से संबंधित उपाय कर सकते हैं।
कई महिलाओं के मन में ये सवाल रहता है कि क्या वो हनुमान जी के चरणों का सिंदूर अपने घर ला सकती हैं या अपने मस्तक पर उससे तिलक लगा सकती हैं। तो हम आपको बता दें कि आप हनुमान जी के श्री चरणों का सिंदूर अपने घर ला सकती हैं और अपने उस मस्तक पर उससे तिलक भी लगा सकती हैं, अपने परिवार के सदस्यों को भी उससे तिलक लगा सकती हैं। लेकिन आपको ध्यान ये रखना है कि आपको यानी महिलाओं को हनुमान जी को स्पर्श नहीं करना है। इसलिए आप या तो मंदिर के पंडित जी से हनुमान जी के चरणों का सिंदूर लें या फिर अपने घर परिवार के किसी सदस्य
पुरुष सदस्य के द्वारा।
आप हनुमान जी के चरणों का सिंदूर ले लें। बस आपको ध्यान ये रखना है कि महिलाओं को हनुमान जी को स्पर्श नहीं करना है। बाकी आप हनुमान जी के चरणों का सिंदूर अपने माथे पर लगा सकते हैं, अपने बच्चों के और अपने परिवार के सभी सभी सदस्यों के। माना जाता है हनुमान जी के चरणों का सिंदूर मस्तक पर लगाने से संकटों का नाश होता है और बजरंगबली आपकी हर प्रकार से रक्षा करते हैं। हनुमान जी के चरणों का तिलक लगाने से भूत प्रेत की बाधाएं दूर रहती हैं और बजरंगबली की विशेष कृपा प्राप्त होती है। प्रिय दर्शकों, अगर आपको हमारी ये जानकारी अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट्स बॉक्स में जय बजरंगबली, जय श्री राम अवश्य लिखें। धन्यवाद।